हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study point with Nigam sir पर। तो सबसे पहले आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे, क्योंकि ये बेटा जो वीडियो है ये टॉपिक नंबर ट्वेल्व से संबंधित है, ठीक है। हाँ, और ये याद रखिएगा टॉपिक नंबर बेटा जो आपका ट्वेल्व है उसका नाम है नवजात की देखभाल, स्तनपान के तरीके, कुपोषण एवं पूरक पोषण। तो नवजात की देखभाल की थ्योरी मैंने आपको करा दी, कुपोषण एवं पूरक पोषण की भी करा दी, और इस वीडियो में हम लोग जो है स्तनपान के बारे में जानेंगे, ठीक है। हाँ, इसके तरीके के बारे में जानेंगे। तो बेटा ये वीडियो जो है ये बहुत ही हेल्पफुल है, और ये बेटा ऐसे वीडियो होते हैं कि इनको केवल और केवल समझना होता है, ठीक है। हाँ, समझना होता है। एक दो बार इस वीडियो को पूरा ध्यान से सुन लो, चीज़ें बिल्कुल आपके समझ में आ जाएंगी, रटने की कोई भी आवश्यकता नहीं होती। ध्यान रखना इन चीज़ों को बेटा रटा नहीं जा सकता, ठीक है। और वीडियो को अंत तक पूरा देखेंगे, उसके बाद बेटा ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करेंगे, साथ ही ध्यान रखेंगे मुख्य सेविका समय का, हाँ बिल्कुल मुख्य सेविका जो लाइव क्लास है ना, इसका जो समय है अब वो नौ बजे है शाम को, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। पहले बेटा आठ बजे क्लास होती थी और काफ़ी समय से जो है इस क्लास का समय बदल कर जो है रात को नौ बजे कर दिया है, ठीक है। हाँ बिल्कुल, चलिए चीज़ों को बिल्कुल हाँ छोड़ते हुए वीडियो में बेटा हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो देखिए सबसे पहले पार्ट नंबर जो है दो सौ इकतालीस है, टॉपिक नंबर क्या है बोलो बारह, यूपी ट्रिपल एस सी मुख्य सेविका वैकेंसी दो हज़ार बाईस, ठीक है। हाँ बिल्कुल बाई nigam sir के द्वारा सभी लोग क्लास को बेटा लाइक और शेयर करेंगे। अब यहाँ पर देखिएगा स्तनपान के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी जानेंगे जो बहुत ही हेल्पफुल होगी आने वाले एग्जाम के लिए। तो देखिए एक्सक्लूसिव स्तनपान को प्रोत्साहन देने के उद्देश्य से हमारे देश में मार्च उन्नीस सौ बानवे में, इस पॉइंट को ध्यान रखना, मार्च उन्नीस सौ बानवे में बेबी फ्रेंडली हॉस्पिटल है ना, यस, इंटिट्यूट की शुरुआत की गई। तो बेटा ध्यान रखिएगा बिल्कुल, कब शुरुआत की गई? मार्च उन्नीस सौ बानवे में। किसकी? बेबी फ्रेंड, हाँ बेबी फ्रेंडली हॉस्पिटल इंटिट्यूट है ना, इसकी शुरुआत की गई, तो ये ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए सफलतम स्तनपान के दस चरणों के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो नंबर एक देखिए क्या है लिखा है, एक लिखित स्तनपान पॉलिसी होनी चाहिए जिसके बारे में समस्त स्टाफ को नियमित रूप से बताया जाना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए नंबर दो, इस पॉलिसी की क्रियान्वित के लिए आवश्यक दक्षताओं के बारे में समस्त स्वास्थ्य कर्मियों को प्रशिक्षण किया जाना चाहिए। साथ ही देखिए पॉइंट नंबर थ्री क्या है, सभी गर्भवती महिलाओं को स्तनपान के लाभों के बारे में जानकारी देनी चाहिए, है ना। नंबर चार, महिलाओं की सामान्य प्रसव के बाद आधा घंटे के अंदर स्तनपान प्रारंभ करने में बेटा मदद करनी चाहिए, ठीक है। आगे नंबर पांच देखेंगे, माताओं को स्तनपान की तकनीकों के बारे में बताना चाहिए। साथ ही उन्हें यह भी बताना चाहिए कि जब उसका शिशु उनसे अलग हो उस स्थिति में दुग्ध स्रावण को कैसे बनाए रखा जा सकता है, ठीक है। हाँ, इस चीज को भी बेटा बताना होता है। चलिए आगे देखेंगे, इसके बाद छह नंबर की बात करेंगे तो छह नंबर देखिए क्या है, लिखा है यदि चिकित्सीय रूप से निर्देशित नहीं है, ठीक है ना, हाँ, यानी कि अगर चिकित्सीय रूप से नहीं बताया गया है, निर्देश नहीं दिया गया है, तो नवजात को ब्रेस्ट मिल्क के अलावा कोई भी खाद्य या पेय पदार्थ नहीं देना चाहिए। आगे देखिए नंबर सेवन, रूमिंग इन को बढ़ावा दे। माताओं तथा उनके नवजात को दिन के पूरे 24 घंटे साथ रहने की अनुमति दी जानी चाहिए, है ना, बिल्कुल। आगे देखिए, डिमांड फीडिंग को प्रोत्साहन दे, ठीक है, हाँ, डिमांड फीडिंग। आगे स्तनपान करने वाले शिशुओं को निप्पल लगी बोतल, चुसनी आदि जो है बेटा नहीं देनी चाहिए, ये भी ध्यान रखना। हाँ, नंबर दस, स्तनपान समर्थक समूह की स्थापना करें तथा छुट्टी के समय माताओं को आवश्यक जानकारी प्राप्त करने हेतु उनके पास भेजें। तो ये सारी चीज़ें बेटा ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर देखिएगा, हाँ, इसके टाइप्स की बेटा बात करेंगे तो देखिए सबसे पहले क्या लिखा है, कृत्रिम आहार। तो हम यहाँ पर कृत्रिम आहार की बात करेंगे। देखिए, जब माँ के दूध से शिशु को पर्याप्त पोषण प्राप्त नहीं होता तो उस स्थिति में उसे माँ के दूध के अलावा दिए जाने वाला ऊपरी जो आहार है उसी को बेटा बोलते हैं क्या, कृत्रिम आहार कहलाता है, ठीक है। हाँ, इसी को जो है कृत्रिम आहार कहा जाता है, <coughs> ये ध्यान रखिएगा। आगे कृत्रिम आहार के संकेतक क्या होते हैं, तो ये याद रखना, जब माँ की मृत्यु हो चुकी हो, ठीक है, या फिर माँ क्या हो बोलो, अनुपस्थित हो, ठीक है, हाँ, यानी कि बच्चे के साथ वो उपस्थित ना हो। आगे माता में लंबी बीमारी की उपस्थिति हो, कामकाजी महिलाएं हों, जब माता में दूध का उत्पादन एवं स्रावण बिल्कुल नहीं हो रहा हो, ठीक है ना। तो ये बेटा जो है कृत्रिम आहार के क्या है बोलो, संकेतक है। साथ ही यहां पर देखिएगा, कृत्रिम आहार के लिए उपयोग में लिए जाने वाले पदार्थ। तो सबसे पहले बेटा ध्यान रखना, माँ का दूध शिशु के लिए सर्वोत्तम आहार है। सबसे पहला बेटा पॉइंट तो यही है, है ना। अब इसके बाद हाँ बिल्कुल देखिए समझ गए होंगे I think. चलिए अब अगले पेज पर चलेंगे, यस नेक्स्ट पेज देखेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा बिल्कुल बात करेंगे, हर बेटा छोटा सा छोटा पॉइंट लिया है जो बहुत ही क्या है आपके लिए उत्तम है, समझने वाला वीडियो है, इतना याद रखिएगा, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन जब माँ के दूध की अनुपलब्ध हाँ अनुपलब्धता हो अथवा माँ के दूध से शिशु को पर्याप्त पोषण नहीं मिल रहा हो तो उस स्थिति में जो है निम्न फार्मूला कृत्रिम आहार हेतु उपयोग में लिए जा सकते हैं। ठीक है, अब क्या लिया जाएगा तो बेटा सबसे उत्तम रहता है गाय का दूध, आगे भैंस का दूध भी ले सकते हैं। व्यावसायिक रूप से उपलब्ध जो शुष्क बेटा दूध पाउडर होते हैं उनका भी प्रयोग कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए कृत्रिम आहार के बेटा सिद्धांत क्या है, तो ध्यान रखना, जब माँ का दूध उपलब्ध नहीं हो या जब इससे शिशु को पर्याप्त पोषण नहीं मिल पा रहा हो तभी कृत्रिम आहार दिया जाना चाहिए। बेटा तभी देना चाहिए, ऐसे नहीं देना चाहिए, ये ध्यान रखना। आगे कृत्रिम आहार शिशु की पोषण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए दिया जाता है, अतः इस, है ना, अतः बेटा देखो इधर, इसे इस प्रकार प्लान करना चाहिए ताकि शिशु की पोषण संबंधी आवश्यकताएं जो है वो पूर्ण हो सके। नंबर तीन, कृत्रिम आहार यस शिशु की आवश्यकताओं के अनुरूप गंदगी एवं संक्रमण से परे तथा सस्ता एवं सुलभ होना चाहिए, ये भी ध्यान रखेंगे। नंबर चार, जहां तक संभव हो कृत्रिम आहार देने के लिए बोतल विधि के स्थान पर चम्मच और कटोरी यस विधि का उपयोग करना चाहिए जहां तक पॉसिबल हो। आगे देखिए नंबर पांच, कृत्रिम आहार शिशु की उम्र की वजन तथा वजन के हिसाब से गणना करके दिया जाता है, इस पॉइंट को भी बेटा ध्यान रखिएगा। हाँ, इनमें से ही बेटा क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं बनाकर, तो ये हर एक पॉइंट बेटा आपको अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी ओवरऑल सभी चीजें मैं बता रहा हूं आपको। चलिए अब यहां पर देखिए नंबर छह देखेंगे तो नंबर छह देखते हैं, लिखा है गाय का दूध मां के दूध का सबसे अच्छा विकल्प होता है, अतः क्या होगा बोलो, जी हाँ, अतः जहां तक संभव हो तो कृत्रिम आहार के रूप में जो है शुरुआती पाँच से छः महीने तक गाय के दूध का ही उपयोग करना चाहिए, ठीक है ना, जहां तक संभव हो। सात नंबर देखिए, बीमारी की अवस्था में कृत्रिम आहार आवश्यकता अनुसार शिशु की बढ़ी हुई मात्रा के अनुसार बिल्कुल देना चाहिए। आगे देखिए, यदि क्या लिखा है बोलो, यदि कृत्रिम आहार के रूप में व्यावसायिक रूप से उपलब्ध शुष्क दूध पाउडर का उपयोग किया जा रहा है तो इसे जो है निर्माता कंपनी के निर्देशानुसार जो है तैयार करना चाहिए, ठीक है। हाँ, ये भी बेटा ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे, नंबर है नाइन। नंबर नाइन, कृत्रिम आहार की मात्रा तथा आवृत्ति, ठीक है। शिशु की उम्र तथा आवश्यकता अनुसार जो है वो निर्धारित करनी चाहिए, ठीक है। हाँ, ये भी ध्यान रखेंगे। आगे, कम आयु वाले शिशुओं के आमाशय, है ना, आमाशय मतलब पेट, पेट की क्षमता कम होने के कारण उन्हें दिए जाने वाले आहार की मात्रा जो है वो कम, कैसी बोलो कम, परंतु आवृत्ति जो है वो अधिक करनी चाहिए, ठीक है। उम्र बढ़ने के साथ साथ आहार की मात्रा जो है वो बढ़ाते जाने चाहिए और हाँ आवृत्ति जो है बेटा वो कम करती जानी चाहिए, ये ध्यान रखेंगे। हाँ, आवृत्ति इसका मतलब देखिए समझ लीजिएगा। <coughs> जैसे देखो जन्म के बाद बेटा है ना, प्रथम 24 घंटे के दौरान जो है नवजात को प्रत्येक दो से तीन घंटे के अंतराल पर जो है स्तनपान करवाना चाहिए, इस चीज को ध्यान रखेंगे, ठीक है। हाँ बिल्कुल। अब जैसे कि पहला सप्ताह बेटा हो जाए ना तो उसके बाद जो है इस अंतराल को बढ़ा देना चाहिए, अब तीन से चार घंटे कर देना चाहिए, है ना। पहले चौबीस जो घंटा होता है, पहले जो चौबीस घंटा होता है उसमें ध्यान रखेंगे। हाँ उसमें क्या होगा तो पहले चौबीस घंटे में जो बेटा है ना वो क्या होगा बोलो, पहले चौबीस घंटे में जो है दो से तीन घंटे पर जो है बिल्कुल कराना चाहिए, और उसके बाद एक सप्ताह बाद जो है, हाँ पहले सप्ताह के समाप्त होने पर, यानी कि अगर एक सप्ताह जब बेटा हो जाता है तो उस पर जो है इसे बढ़ाकर तीन से चार घंटे कर देना चाहिए, ठीक है। हाँ इस चीज़ को ध्यान रखेंगे जी। और एक पॉइंट और ध्यान रखना, हाँ शुरुआत में बेटा शिशु को जो है ना बिल्कुल हाँ एक स्तन से पाँच से दस मिनट तक फीडिंग करवानी चाहिए शुरुआत में। हाँ शुरुआत में बेटा कितना बोलो, पाँच से दस मिनट जो है एक स्तन से, हाँ बिल्कुल इस चीज को ध्यान रखना, फीडिंग करवानी चाहिए शुरुआत में। चलिए इसके बारे में आगे बात करेंगे। अब यहां पर देखिएगा लिखा है कृत्रिम आहार की विधियां। तो बेटा कृत्रिम आहार की विधियां कितनी होती है, एक ये आपकी हो गई बोतल विधि और एक आपकी हो गई कटोरी और चम्मच विधि, ठीक है। हाँ कटोरी और चम्मच विधि, तो इसके बारे में बेटा जानेंगे।
तो देखिए सबसे पहले सबसे पहले देखेंगे हम लोग बोतल विधि। तो क्या होगा, कृत्रिम आहार के लिए शिशु को बोतल से दूध पिलाना हमारे देश में बहुत ही क्या है बोलो आम है। कई बार तो बोतल से फीडिंग, हाँ यहाँ पर फिर सब फील्डिंग लिख गया है, फीडिंग होगा, ठीक है, हाँ फीडिंग होगा, फीडिंग ध्यान रखना। फीडिंग करते करते सिर्फ, हाँ इतने सिर्फ लिख गया है, शिशु होगा, दो बेटा क्या होगा, शिशु, ठीक, हाँ तो क्या होगा, कई बार तो बोतल से फीडिंग करते करते शिशु इतने जो है एडिक्ट हो जाते हैं कि माता पिता के लिए बोतल की आदत छुड़ा पाना जो है बेटा बहुत क्या होता है बोलो मुश्किल हो जाता है, ठीक है। हाँ शिशु को बोतल से फीडिंग कराते समय निम्न सिद्धांतों का पालन आवश्यक रूप से करना चाहिए। वो कौन कौन से हैं तो ध्यान रखना। नंबर वन, बोतल से फीडिंग होगा, यहाँ पे देखिएगा थोड़ा सा टाइपिंग में इधर उधर हो गया है, ठीक है। हाँ बोतल से फीडिंग करवाने से पूर्व बोतल तथा निपल को पहले अच्छी तरह से ब्रश तथा साफ पानी की सहायता से धोना चाहिए। तत्पश्चात इन्हें कम से कम 10 मिनट तक, यस, गर्म पानी में उबालना चाहिए। देखो कम से कम 10 मिनट, बस ऐसे क्वेश्चंस यहाँ से पूछ लिए जाते हैं, इन्हीं में से है ना, क्योंकि थ्योरिकल है, पूरा समझ लो, इसके बाद क्वेश्चन को पुटअप कर लेना, ठीक है। बोतल फीडिंग द्वारा दिए जाने वाले कृत्रिम आहार को तैयार करते समय बेटा स्वच्छता का जो है सबसे ज़्यादा है ना ध्यान रखना चाहिए। बोतल के सिर पर लगे है ना बिल्कुल लगाए जाने वाले निपल चूसनी का छिद्र पर्याप्त चौड़ाई वाला होना चाहिए ताकि शिशु पर्याप्त रूप से आहार ग्रहण कर सके। इस चीज़ को बेटा ध्यान रखिए, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग अगले पेज पर चलेंगे, पेज नंबर थ्री। तो थ्री नंबर देख लेते हैं। पॉइंट बेटा देखिए सभी के सभी बहुत महत्वपूर्ण हैं और इसको पूरा जरूर देखिएगा, ठीक है। हाँ इसको केवल समझने वाला होता है, रटने रटाने वाला यहाँ पर कुछ भी नहीं होता है। कृत्रिम <coughs> आहार देने के बाद अंत में शिशु को डकार दिलवाना जो है वो अति आवश्यक है। डकार दिलवाना जो है वो अति आवश्यक है। साथ ही ये देखिएगा यहाँ पर क्या होगा, फीडिंग अधिकतम जो है 20 से 25 मिनट के लिए दी जानी चाहिए। 20 से 25 मिनट के लिए फीडिंग जो है बेटा अधिकतम 20 से 25 मिनट के लिए दी जानी चाहिए, ठीक है। हाँ फीडिंग के बाद शेष बचा हुआ जो आहार है वो क्या है बोलो, फेंक देना चाहिए, इसे बेटा पुनः उपयोग में नहीं लेना चाहिए।
आगे देखिए सात नंबर, कृत्रिम आहार देने के लिए प्रयोग में ली जाने वाली बोतल में मिलीमीटर के चिन्ह अंकित होने चाहिए ताकि शिशु द्वारा लिए गए आहार की मात्रा का बेटा आकलन हो सके, यह मालूम चल सके कि उसने कितना जो है दूध पिया है, है ना। फीडिंग के बाद शिशु का मुंह गीले कपड़े से अच्छी तरह से साफ कर देना चाहिए। आगे फीडिंग के दौरान काम में लिए गए सभी बर्तन, बोतल तथा निप्पल को अच्छी तरीके से साफ करके ही रखना चाहिए। तो ये सारे पॉइंट बेटा ध्यान रखेंगे। आगे इसके बाद देखिएगा, हाँ, बोतल विधि की तकनीकी। तो बोतल विधि की तकनीक के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो बोतल को साफ पानी एवं ब्रश की सहायता से साफ करके लगभग 10 मिनट तक गर्म पानी में उबालना चाहिए। दिए जाने वाले कृत्रिम आहार को पूर्ण सफाई के साथ तैयार करना चाहिए। तैयार किए गए आहार का स्वाद एवं तापमान चेक करना चाहिए, ठीक है, हाँ, स्वाद और टेम्परेचर दोनों। कृत्रिम आहार देने वाले व्यक्ति को आरामदायक स्थिति में बैठ जाना चाहिए तथा सिर को अपनी गोद में अप स्ट्रेट, अप राइट होगा, क्या होगा बोलो, अप राइट स्थिति में लिटा देना चाहिए। शिशु का सिर शेष शरीर की तुलना में हल्की सी बेटा क्या ऊंचाई पर होना चाहिए, ये पॉइंट ध्यान रखना है ना। शिशु का सिर शेष शरीर की तुलना में हल्की ऊंचाई पर होना चाहिए। फीडिंग कराते समय बोतल को इतने कोण पर रखना चाहिए, इतने एंगल पर रखना चाहिए ताकि बोतल की निपल है ना दूध से पूरी तरीके से भरी रहे तथा उसमें हवा नहीं हो, ये ध्यान रखना, बिल्कुल इतना उठाकर लगाना चाहिए। फीडिंग के बीच में तथा अंत में शिशु को डकार दिलवानी चाहिए। हाँ, ये नहीं बेटा डकार लास्ट में ही ना, बीच में तथा यस लास्ट में। फीडिंग के बाद शिशु को दाईं करवट पर लिटाना चाहिए। ये क्वेश्चन आ सकता है, है ना, ऐसे क्वेश्चन बेटा पूछ लिया जाते हैं। शिशु है ना, फीडिंग के बाद शिशु को जो है किस करवट लिटाना चाहिए, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए, इसके बाद कटोरी चम्मच बात करेंगे, ठीक है, हाँ कटोरी चम्मच बात करेंगे तो देखिए क्या है, कटोरी एवं चम्मच विधि। जब शिशु अपरिपक्वता या जन्मजात विकृतियों की उपस्थिति के कारण चूषण करने में सक्षम नहीं हो अथवा जब ब्रेस्ट मिल्क मां के अलावा अन्य किसी स्रोत से प्राप्त किया गया हो तो शिशु को फीडिंग कराने के लिए कटोरी एवं चम्मच विधि का है ना विधि सबसे उपयुक्त होती है। कटोरी एवं चम्मच विधि की तकनीक के बारे में जानेंगे तो उपयोग में लिए जाने वाले कटोरी तथा चम्मच को अच्छी तरह से पानी से साफ कर लगभग बेटा यस दस मिनट तक गर्म पानी में उबालना चाहिए। कृत्रिम आहार को पूर्ण सफाई के साथ तैयार करना चाहिए। तैयार किए गए आहार का स्वाद एवं तापमान चेक करना चाहिए। कृत्रिम आहार देने वाले व्यक्ति को आरामदायक स्थिति में बैठकर शिशु को अपनी गोद में अपराइट पोजीशन में लिटा देना चाहिए। अब कटोरी में से दूध चम्मच की सहायता से, हाँ <coughs> दूध चम्मच की सहायता से शिशु के मुंह तक क्या है बोलो ले जाया जा सकता है। चम्मच को शिशु के मुंह के कोने पर स्पर्श किया जाता है। देखो इधर मुंह के कोने पर बेटा स्पर्श किया जाता है। जब शिशु अपना मुंह खोल दे तब चम्मच का दूध इसके मुंह में क्या है बोलो उड़ेल दिया जाता है, ठीक है ना। हाँ, पूरा का पूरा उसके मुंह में तब उड़ेल देते हैं चम्मच से। चलिए आगे देखेंगे इसके बाद, हाँ आगे देखिएगा, बिल्कुल यहां पर देखिएगा लिखा है फीडिंग के दौरान शिशु की गर्दन के चारों ओर मुलायम कपड़ा रख देना चाहिए ताकि फीडिंग के दौरान फैलने वाला आहार शिशु के कपड़ों तथा शरीर को गंदा नहीं कर सके। शिशु फीडिंग कराते समय किसी भी प्रकार की बेटा जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए कि जल्दबाजी में जल्दी जल्दी बिल्कुल पिला दो ना, और ना ही शिशु पर जो है आहार ग्रहण करने के लिए किसी भी प्रकार का दबाव डालना चाहिए। बस जितना खाए ना बेटा उतना खिलाओ उसको। पर्याप्त आहार देने के बाद शिशु का मुंह गीले कपड़े से साफ कर देना चाहिए, उसे कंधे से लगाकर डकार दिलानी चाहिए, है ना, तथा दाईं करवट बेटा लिटा देना चाहिए, दाईं करवट, ये पॉइंट याद रखना है ना। ऐसे ही ये बेटा पॉइंट बिल्कुल ये थ्योरी की क्लासेस समझने वाली क्लास है, इसको एक दो बार वीडियो को देखेंगे बिल्कुल आपके माइंड में हर एक चीज़ चली जाएगी। और टॉपिक नंबर बेटा जो ट्वेल्व है उसकी संपूर्ण थ्योरी बेटा मैंने आपको करा दी है, साथ ही एमसीक्यू भी करा दी है। वीडियो अच्छा लगा हो तो सभी लोग बेटा वीडियो को लाइक जरूर करेंगे, ठीक है ना। हाँ अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। साथ ही ध्यान रखिएगा एनएम, अगर हम बात करेंगे एनएम की क्लास की तो बेटा एनएम की जो क्लास है ना, यस एवरी डे सात बजे होती है, सात बजे, और सात बजे शाम को, ये ध्यान रखेंगे सभी लोग। और बात करेंगे बेटा मुख्य सेविका की, तो मुख्य सेविका बेटा इसके समय में बदलाव हुआ है, ठीक है ना। हाँ मुख्य सेविका की क्लास तो सभी लोग ध्यान रखेंगे, इसका बेटा जो टाइमिंग है वो क्या है, तो इसका बेटा जो टाइमिंग है वो नौ बजे है, ठीक है। हाँ इसका बेटा जो टाइमिंग है वो नौ बजे है शाम को, ठीक है। हाँ तो जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया हो बेटा वीडियो को लाइक कर देंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लेंगे, पहली बार चैनल पर जुड़े हैं तब भी। और याद रखिएगा मुख्य सेविका की ये क्लास नंबर बेटा है दो सौ इकतालीस, इससे पहले दो सौ चालीस बेटा क्लासेज में करा चुका हूँ। सभी क्लासेज आपको एक ही प्लेलिस्ट में मिलेंगी और हर एक क्लास एकदम से यूनिक होती है, एकदम से खास होती है, एकदम से ज़बरदस्त होती है। हाँ एकदम से सिलेक्शन वाली क्लास, तो ध्यान रखेंगे बेटा। मिलते हैं हम लोग नौ बजे। देखिए आज जो है नौ बजे बेटा जो है मॉडल पेपर की क्लास होगी, ये भी ध्यान रखिएगा। नौ बजे मॉडल पेपर क्लास। और जो बेटा मॉडल पेपर है, ये मॉडल पेपर नंबर आज होगा पंद्रह, ठीक है। हाँ, इससे पहले चौदह मॉडल पेपर की क्लास भी हो चुकी है, ये भी ध्यान रखेंगे। हर चीज़ जो मैं आपको कराता हूँ बिल्कुल आपके लिए बहुत ही बेटा यूनिक है, आपके सिलेक्शन के लिए बहुत ही शानदार है। तो एक बार फिर बोलेंगे, जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया कर देंगे। मिलेंगे हम लोग पहले, यस, जो भी एनएम के स्टूडेंट यहाँ पर जुड़े हो तो पहले सात बजे और फिर नौ बजे। Thank you so much.